Espresso में आपका स्वागत है दोस्तों। मैं हूं Shekhar Thorat. आप मुझे जानते हो, मैं एक फुल टाइम ट्रेडर हूं। इस साल के बजट को लेके काफी सारे सवाल आपके दिमाग में होंगे दोस्तों। इस साल के बजट के ऊपर काफी सारे लोगों की नजरें बने हुए हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं इसी विषय को लेके। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं क्या है ये Union Budget. दोस्तों ये एक एनुअल बजट है जिसे सेंट्रल गवर्नमेंट रिप्रेजेंट करती है। दोस्तों कब इसे प्रेजेंट किया जाता है? इस बजट को फर्स्ट ऑफ फरवरी सुबह 11 बजे प्रेजेंट किया जाता है। दोस्तों पिछले साल की ही तरह दोस्तों कोरोना वायरस के जो नए वेरिएंट है उसके चलते गवर्नमेंट को यहाँ पे फिक्र है सुरक्षा की, इसीलिए इस बजट को भी पेपरलेस किया गया है। अब दोस्तों कहाँ पे आपको ये बजट देखने मिलेगा, ये आप देख सकते हो लोकसभा टीवी चैनल पे, यूट्यूब पे और Twitter पे। काफी कम लोगों को ये पता होगा दोस्तों कि बजट जो है वो पहले फरवरी के एंड में किया जाता था, लास्ट डे ऑफ फरवरी, और वो भी शाम को 5 बजे। ऐसा क्यों दोस्तों? तो इसके पीछे एक रीजन था दोस्तों। जो भी ऑफिसर्स हैं वो यहाँ पे फाइनेंशियल अकाउंट्स करते थे, वो सारी रात यहाँ पे जागते थे और दूसरे दिन उनको यहाँ पे आराम करने मिले, इसीलिए दोस्तों यहाँ पे बजट को शाम को 5 बजे किया जाता था। और दोस्तों ये जो प्रैक्टिस थी शाम को 5 बजे बजट डिक्लेयर करने की, एक्चुअली में दोस्तों ब्रिटिश पार्लियामेंट इस बजट को दोपहर के टाइम अनाउंस करता था, जबकि इंडिया में उस टाइम पे शाम होती थी। और दोस्तों यहाँ पे जो टाइमिंग का कनेक्शन है यही है इसके पीछे का रीजन। दोस्तों ब्रिटिश के कन्वीनियंस के हिसाब से यहाँ पे इंडिया में जब 5 बजते थे शाम के, तब वहाँ पे लंदन में 11:30 बजते सुबह के दोस्तों। और वहाँ के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वो इस बजट को सुनते थे वहाँ से, हाउस ऑफ लॉर्ड से, house of Commons in London से। दोस्तों लंदन स्टॉक एक्सचेंज भी उसी टाइम पे खुलता था। दोस्तों बजट को शाम को 5 बजे अनाउंस करना फरवरी के लास्ट में, ये इंडिपेंडेंस के बाद भी ट्रेडिशन चालू थी। लेकिन दोस्तों एनडीए ने इस ट्रेडिशन को चेंज किया। यशवंत सिन्हा ने बजट को 11 बजे प्रेजेंट किया और इस ब्रिटिश इंडिया के ट्रेडिशन को कॉन्स्टिट्यूशन बनने के 50 साल बाद चेंज किया। दोस्तों साल 2000 में फाइनेंस मिनिस्टर यशवंत सिन्हा ने इस Union Budget को प्रेजेंट किया था सुबह 11 बजे, और ये कंप्लीटली इंडियन टाइम और इंडियन ट्रेडिशन के मुताबिक था। काफी लोगों को दोस्तों यहाँ पे Halwa Ceremony के बारे में नहीं पता है। Halwa Ceremony दोस्तों फाइनेंस मिनिस्ट्री के हेडक्वार्टर्स में ऑर्गेनाइज की जाती है। फाइनेंस मिनिस्टर इसकी शुरुआत करते हैं डेजर्ट को हिलाते हुए इन अ ट्रेडिशनल कढ़ाई, और इसे सर्व किया जाता है उनके कलीग्स को। जो भी मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, other top officials of the ministry है, वो इस वक्त प्रेजेंट होते हैं। दोस्तों नॉर्थ ब्लॉक जो है वो फोर्ट नॉक्स बन जाता है 10 दिनों के लिए जब तक बजट यहाँ पे प्रेजेंट हो रहा है, जहाँ पे सारे ऑफिशियल्स हैं, जो भी स्टाफ इन्वॉल्व है बजट मेकिंग प्रोसेस में, वो अपने आप को आइसोलेट कर देते हैं ताकि यहाँ पे सीक्रेसी मेंटेन हो उस डॉक्यूमेंट के बारे में। दोस्तों, इवन फाइनेंस मिनिस्टर को भी ये सारे रूल्स को फॉलो करना पड़ता है, लेकिन वही एक इंसान है जो यहाँ पे बिल्डिंग बाहर कर सकता है इस दौरान। पिछले साल दोस्तों ऑफिशियल्स को यहाँ पे रुकने की कोई जरूरत नहीं थी क्योंकि पेपरलेस बजट को पहली बार यहाँ पे प्रेजेंट किया गया था। रेलवे बजट पहले सेपरेटली अनाउंस किया जाता था, लेकिन अब उसे एक साथ ही Union Budget में ही मर्ज किया गया है। अब दोस्तों बात करते हैं उन फैक्टर्स की जो मार्केट्स को बहुत क्लोजली अफेक्ट करने वाले हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं वो है करंट अकाउंट डेफिसिट की। दोस्तों ग्लोबल इन्वेस्टमेंट कम्युनिटी की जो नजरें हैं वो यहाँ पे रहेगी गवर्नमेंट के फिस्कल डेफिसिट टारगेट के ऊपर। दोस्तों टैक्स कलेक्शंस में जो सर्ज आया है and the higher nominal GDP means the government could report a lower fiscal deficit for 2021-22 as against an estimate of 6.8%. दोस्तों बात करते हैं Capital Expenditure की। Capital Expenditure दोस्तों क्या होता है? Capital Expenditure पे भी नजरें रहेंगी क्योंकि Capital Expenditure वो पैसा है जो गवर्नमेंट यहाँ पे डेवलपमेंट पे खर्च करता है। Development of machinery, equipment, building, health facilities, education etcetera etcetera. क्या दोस्तों इस साल गवर्नमेंट अपने डिसइन्वेस्टमेंट टारगेट को मीट कर पाएगी? ये सवाल बहुत से लोगों को है। 2021 काफी अच्छा साल था, लैंडमार्क सेल हुआ था एयर इंडिया का। A lot needs to be done by government this year. दोस्तों इस साल गवर्नमेंट को बहुत कुछ करना है अपने डिसइन्वेस्टमेंट टारगेट को पूरा करने के लिए। लेकिन काफी लोगों का ये मानना है दोस्तों कि इस साल काफी कम चांसेस है डिसइन्वेस्टमेंट टारगेट को मीट होने के, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे गवर्नमेंट का जो डिसइन्वेस्टमेंट का टारगेट है 1.75 लाख करोड़ का, उसके लिए गवर्नमेंट को 60,000 करोड़ यहाँ पे शॉर्ट हो रहे हैं। एक्सपर्ट्स का ये एस्टिमेट है दोस्तों कि over a third of receipts expect किए थे एल आई सी I P O से और प्राइवेटाइजेशन ऑफ बीपीसीएल से। दोस्तों सोर्सेस के मुताबिक BPCL divestment and IDBI banks की डाइवेस्टमेंट है, बहुत कम चांस है इस साल होने की। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट जिस चीज के ऊपर नजरें रहेगी वो है Long term Capital Gains. दोस्तों Long term कैपिटल्स में अगर इंक्रीज होता है तो वो मार्केट के लिए नेगेटिव होगा। जी हाँ दोस्तों, काफी सारे लोगों की दोस्तों नजरें रहेंगी Long term Capital Gains के ऊपर। तो I hope दोस्तों आपको जो भी क्वेश्चंस थे बजट को लेके वो इस वीडियो में आंसर हुए रहेंगे। अब अगर आपको इसके अलावा भी कोई क्वेश्चंस है दोस्तों तो आप प्लीज कमेंट सेक्शंस में लिखना मत भूलिए, वहां पे मैं आपको आंसर करने की जरूर कोशिश करूंगा। I hope दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हो दोस्तों तो चैनल पे सब्सक्राइब करना मत भूलना। हम मिलेंगे अगले वीडियो में इसी तरीके के कुछ नॉलेजेबल कंटेंट के साथ। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू सो मच।
सिक्योरिटीज मार्केट में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। स्कीम से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।